नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, अब aimim के चीफ Asaduddin Owaisi ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और Tejashwi Yadav पे जोरदार हमला बोला है। इस पूरे वीडियो में हम आपको पूरी खबर बताएंगे, आखिर Asaduddin Owaisi ने क्यों हमला बोला है, क्यों जुबानी तीर चलाए हैं, अगले साल लोकसभा के चुनाव होने हैं और Asaduddin Owaisi की पार्टी यानी कि aimim को तेजस्वी यादव और Nitish Kumar दोनों ही बीजेपी की बी टीम बताते रहे हैं। अब यह तस्वीर देखिए, ये ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं, ट्विटर की तस्वीर आप देख सकते हैं। Asaduddin Owaisi ने लिखा है कि बिहार की सेक्युलर सरकार में हिंदुत्ववादी जुर्म बढ़ रहे हैं, यानी कि अब हिंदुत्व पर कहीं ना कहीं निशाना साधा गया है, हिंदुत्ववादी जुर्म बढ़ रहे हैं सेकुलर सरकार में। पुलिस कहीं 12 साल के रिजवान पर जुल्म करती है तो कहीं नागरिक की मदद करने के बजाय उसे गाली देकर भगा देती है। ए टीम वाले भाइयों, उन्हें अब ए टीम वाले भाइयों कहा है, यानी कि Nitish Kumar Tejashwi Yadav को टैग भी किया है, तेजस्वी यादव और Nitish Kumar को। क्या नसीब को इंसाफ मिलेगा या इफ्तार पार्टी से काम चला लिया जाएगा? देखिए बात क्या है, मीर फैसल एक पत्रकार हैं जो जिन्होंने ट्वीट किया था सुबह में ही कि वो अपने परिजन, जो उनके अंकल हैं, जो उनके रिलेशंस में हैं, उनकी गुमशुदगी के बारे में वो जानकारी लेने गए थे पुलिस स्टेशन। तो पुलिस स्टेशन में कहा गया उनसे, उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी है कि आखिर तुम लोग को क्यों नहीं चॉप कर दिया गया, यानी कि तुम लोग को क्यों नहीं काटा गया, तुम लोग को क्यों नहीं यहाँ से भगाया गया, ऐसा पुलिस थानों की ओर से कहा गया, जो कि तथाकथित ट्वीट की ओर से ये जानकारी निकल के आ रही है। मीर फैसल हैं, ये पत्रकार हैं, इनकी तरफ से ट्वीट किया गया। अब इस वाक्य को लेकर देखिए, क्या मुस्लिमों के प्रति नफरत बढ़ता जा रहा है या हिंदुत्व का झंडा कुछ ज़्यादा ही अब लहराने लगा है? हम फिलहाल इस डिस्कशन में फंसना नहीं चाहते हैं, लेकिन जो Asaduddin Owaisi ने पूछा है कि ए टीम वाले भाइयों यानी कि Nitish Kumar Tejashwi Yadav जो साथ साथ बैठ कर इफ्तार पार्टी करते हैं, क्या नसीब को इंसाफ मिलेगा या इफ्तार पार्टी से ही काम चला लिया जाएगा? यानी कि मुसलमानों को खुश क्या सिर्फ इफ्तार पार्टी से ही किया जाएगा या उनके हक की भी बात होगी? और बिहार में कई सारी ऐसी घटनाएं हुई हैं। देखिए, 12 साल के रिजवान पर जुल्म करती है पुलिस, ये भी एक आरोप लगाया है। तो Asaduddin Owaisi ने अब टारगेट किया है सीधा सीधी Nitish Kumar Tejashwi Yadav को, जुबानी तीर तो चलाए ही हैं, क्या कुछ ट्वीट करके लिखा है आपने सुना है। देखना यह है कि एक तरफ जहां Nitish Kumar पहले भी कहते रहे हैं कि मुसलमानों का वोट डाइवर्ट हो, हाल ही में जब महागठबंधन की महारैली हुई थी पूर्णिया के रणभूमि मैदान में, उस दौरान Nitish Kumar और तेजस्वी यादव ने साफ साफ कहा था कि एक बी टीम भी आ गई है बीजेपी की, इशारा सीधा aimim की ओर ही था, उसके झांसे में मत आइएगा। अब ऐसे में ए टीम वाले भाइयों से पूछ रहे हैं Asaduddin Owaisi, और देखना यह है कि अब आगे परिणाम क्या होता है। क्या Owaisi की पार्टी बिहार में मजबूती से लोकसभा चुनाव लड़ती है, क्योंकि महागठबंधन पूरी तरह तैयार है, बीजेपी भी क्या अपनी चाल चल रही है, हम कह नहीं सकते हैं। पर्दे के पीछे खेल क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, हम फिलहाल कह नहीं सकते हैं। आपको याद होगा aimim के 4 विधायकों को RJD ने अपनी पार्टी में शामिल करा लिया था। उस समय से ही थोड़ी जो दूरियां हैं वो बढ़ गई थी। हालांकि बीच में खबर यह भी निकल के आई कि Asaduddin Owaisi ने Nitish Kumar से संपर्क करने की कोशिश की थी जब महागठबंधन की सरकार बनी थी। हालांकि उस वक्त Nitish Kumar ने बात नहीं किया या संपर्क नहीं किया, वो बात अलग है, लेकिन अब Owaisi ही पूछ रहे हैं तेजस्वी यादव और Nitish Kumar से, ज़ुबानी तीर चलाया है, हमला बोला है और सवाल पूछे हैं, क्या बिहार में सियासत शुरू हो चुकी है? क्या सिर्फ मुसलमानों का वोट लिया जा रहा है? मुसलमानों की हक की बात नहीं की जा रही है? ये एक गंभीर मुद्दा उठाया है Asaduddin Owaisi ने। क्या जवाब देंगे तेजस्वी यादव? Nitish Kumar कुछ बोलेंगे? देखना होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।